दोस्तों आप सभी को एटमिक बॉम के बारे में तो पताईगो कि वो कितना कतनाक होता है कि अगर उसे किसी सेर या किसी जगह पर छोड़ा जाए तो वो उसे पल बर में मिट्टी में मिला सकता है पर कैब को यह पता है रशियन टीजार बॉम को नाम का एक बॉम है जो कि इस सिर्फ रशिया के पास ही पाया जाता है और वो इसलिए कि अगर इस नागशा के और हिरोश्मा पर हुए एटमिक बॉम ब्लास से कंपेरिशन किया जाए तो यह लगबाव उससे 3800 टाइम्स ज्यादा खतरनाक है वीडियो चलगी तो लाइक रेशेक रहें चैनल को सब्सक्